हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं एस एल धाकड़। हमारे YouTube channel Dhakad knowledge point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, नर्सिंग व पैरामेडिकल रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में चर्चा करेंगे Anm प्रशिक्षण 2021-22 वाली काउंसलिंग की, जिसकी डेट आ चुकी है। काउंसलिंग में कौन-कौन से कैंडिडेट को बुलाया है, काउंसलिंग में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं, काउंसलिंग हेतु को लेटर नहीं आया तो आपको क्या करना है, इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। फ्रेंड्स, जैसा कि नोटिफिकेशन देख पा रहे हैं कि Anm प्रशिक्षण हेतु सितंबर माह 2021 में फॉर्म अप्लाई करवाए थे, जिसकी काउंसलिंग की डेट आ चुकी है। काउंसलिंग 23 फरवरी 2022 को होगी। ये काउंसलिंग सभी जिलों में एक ही दिन तथा एक ही समय पे होगी। काउंसलिंग सभी जिलों से 23 फरवरी 2022 को सुबह 9 बजे से स्टार्ट हो जाएगी। इसलिए अगर किसी कैंडिडेट ने एक से अधिक जगह से फॉर्म अप्लाई किया है तो एक ही जगह काउंसलिंग अटेंड कर पाएंगे। इसलिए काउंसलिंग जहां पे कम कट ऑफ जा रही है वहीं से काउंसलिंग अटेंड करें। कहां से कितनी कट ऑफ जा रही है इसकी सूचना न्यूज़पेपर में मिल जाएगी। जैसे ही अपडेट हमारे पास आएगा तुरंत वीडियो बना के आप तक पहुंचाई जाएगी। काउंसलिंग में 5 गुना कैंडिडेट को बुलाया जा रहा है। Anm प्रशिक्षण में एडमिशन ट्वेल्थ के परसेंटेज के आधार पर कट ऑफ निकाल के दिया जाएगा। ट्वेल्थ में कोई भी सब्जेक्ट हो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बायोलॉजी के हो चाहे आर्ट्स के हो एग्रीकल्चर के हो, ट्वेल्थ में परसेंटेज से मतलब है, जिसकी ज़्यादा परसेंटेज होंगे उनको वरीयता दी जाएगी। अभी 5 गुना कैंडिडेट को ये बुला रहे हैं, 1 गुना कैंडिडेट को ही एडमिशन मिलेगा। अब बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। तो डॉक्यूमेंट्स आपको 10वीं की मार्कशीट विथ सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, इसके अलावा रिजर्वेशन सर्टिफिकेट, मूल निवास प्रमाण पत्र, आधार कार्ड की फोटोकॉपी, पासपोर्ट साइज फ़ोटो, ये सभी और करेक्टर सर्टिफिकेट, ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। जिन कैंडिडेट का चयन होगा, जिन कैंडिडेट का इस काउंसलिंग में चयन होगा उनको उसी दिन एडमिशन लेटर मिल जाएगा तथा जिनका चयन नहीं होगा उनको उसी दिन डॉक्यूमेंट्स लौटा दिए जाएंगे। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं कि अगर आपने Anm प्रशिक्षण में फॉर्म अप्लाई किया है और अभी तक आपके पास में सूचना नहीं आई है तो आपको क्या करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अभी नोटिफिकेशन आया ही है। सीएमएचओ कार्यालय के अधिकारी आपको फ़ोन से कॉल कर सकते हैं कि आपकी काउंसलिंग है, कॉल लेटर भी भेज सकते हैं। इन कॉल लेटर तो लगभग सभी को भेजेंगे। बाई चांस कॉल लेटर नहीं भी आता है तो Anm प्रशिक्षण में जिन कैंडिडेट को बुलाया जा रहा है उनकी लिस्ट सीएमएचओ कार्यालय, कलेक्ट्रेट ऑफिस, जिला रोजगार कार्यालय यहाँ पे चिपका दी जाएगी। वहाँ पे भी अपना नाम देख के काउंसलिंग अटेंड कर सकते हैं, यानी कॉल लेटर का इंतज़ार नहीं करें। यानी 20 तारीख बाद में कभी भी सीएमएचओ कार्यालय या कलेक्ट्रेट ऑफिस में आप लिस्ट चेक कर सकते हैं। अगर आपका नाम है तो काउंसलिंग अटेंड कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं रिजर्वेशन की, तो rajasthan गवर्नमेंट के रिजर्वेशन रूल्स के अनुसार आरक्षण दिया जाएगा। बात और बता दें कि अगर आपने एक से अधिक जगह फॉर्म अप्लाई कर रखा है तो जहां से कम कट ऑफ जा रही है वहीं से काउंसलिंग अटेंड करें, और कहां पे कम कट ऑफ जारी है उसकी सूचना जैसे ही हमारे पास आएगी, प्रत्येक ज़िले की डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको कट ऑफ बताने की कोशिश करेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।